So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं goenka diamond and jewels limited के बारे में। और गाइस आज हम एक ऐसे स्टॉक के बारे में बात कर रहे हैं जो काफ़ी सस्ता है और अगर देखा जाए तो काफ़ी तगड़े रिटर्न बना सकता है। इफ़ गाइस अगर आप एक बिगिनर हो और आप मार्केट में नए हो और आप ऐसे ही स्टॉक ढूंढ रहे हो जो आपकी कॉस्ट में मिले, आपके कैपिटल के हिसाब से एडजस्ट हो जाए आपके पोर्टफोलियो में, तो बिल्कुल goenka diamond एक सही स्टॉक रहेगा। यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक का प्राइस काफ़ी चीप है और आप थाउजेंड रुपीज़ भी इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो और ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ भी इसमें कमा सकते हो। जो यहाँ पर लेवल्स में आपके साथ बता, बताने वाला हूँ, उन लेवल्स को अगर देखा जाए तो बिल्कुल ए स्टॉक ब्रेकआउट देने वाला है। और आपने देखा ही होगा कि पेनी स्टॉक में भी दम होता है। टी टी एम एल देख लीजिए, आप ऊर्जा ग्लोबल देख सकते हो, ऐसे कई सारे जो स्टॉक्स हैं <clears throat> जिनमें आप अभी इन्वेस्ट करके तगड़ा मुनाफा कमा सकते हो। आपने वो न्यूज़ेस तो सुनी होंगी कि आपने इस एक्स वाई जेड स्टॉक में अगर एक लाख इन्वेस्ट किया होता तो एक साल बाद एक करोड़ बन चुका होता। तो हाँ गाइस, ऐसा होता है। तो गोयनका में भी अगर आप अभी हज़ार इन्वेस्ट करते हो तो कुछ ही महीनों में बीस हज़ार का रिटर्न वो दे सकता है। तो goenka diamond के बारे में काफ़ी कुछ बातें आज इस वीडियो में हम करने वाले हैं। तो गाइस प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखना क्योंकि काफ़ी हेल्पफुल ये वीडियो होने वाला है। सो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस यहाँ पर अगर देखो तो goenka diamond का जो करंट प्राइस चल रहा है तो एक रुपये नब्बे पैसे का चल रहा है। एक रुपये नब्बे पैसे पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है। और रिटर्न्स की बात करूँ zero point zero fifty rupees तक स्टॉक यहाँ पर रिटर्न दे रहा है टू पॉइंट सेवेंटी परसेंट के साथ। तो गाइस भले ही स्टॉक रिटर्न धीमे धीमे दे रहा है, बट पेनी स्टॉक्स का एक मैं एक बताता हूँ गाइस, एक सीक्रेट बताता हूँ कि अगर मान लीजिए ये मैंने एक ट्रेड लाइन बनाई है, तो इस ट्रेड लाइन के नीचे स्टॉक ट्रेड कर रहा है, ट्रेड कर रहा है, तो काफ़ी स्लोली तरीके से करता है। फिर उस ट्रेड लाइन पे फिर से रिजेक्शन मिलता है, फिर वो स्लो हो जाता है। बट अगर उसे एक ब्रेकआउट मिल जाता है तो डे बाय डे उसमें अपर सर्किट लगते जाते हैं। तो कुछ इस तरीके का यहाँ पर एक सीक्रेट है और इसी तरीके का नेचर होता है इन पेनी स्टॉक्स में। तो वही यहाँ पर स्लो बढ़ रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि ब्रेकआउट ये हमेशा स्लो ही रहेगा। ब्रेकआउट के मिलने का वेट करो, ये बढ़ सकते हैं। तो यहाँ पर एक सिंपल सी स्ट्रेटजी है और सिंपल सा यहाँ पर, अ, यहाँ पर हम एनालिसिस करने वाले हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो इस लेवल से स्टॉक में एक बड़ी गिरावट आई थी और यहाँ से स्टॉक कंटिन्यू नीचे आया था।
और आप देख सकते हो काफ़ी तगड़ी यहाँ पर गिरावट है। फिर उसके बाद स्टॉक काफ़ी नीचे तक आ गया और इस लेवल पे इसने काफ़ी दिनों तक काम किया। इसी लेवल के अंदर ये फंसा हुआ था और इस लेवल को <clears throat> आप देख सकते हो इस लेवल के अंदर फंसा हुआ था। फिर इसलिए इस लेवल को ब्रेक कर दिया, रिटेस्ट किया और बिल्कुल एक रुपये नब्बे पैसे तक प्राइस तक चले गया है। फिर उसके बाद अगर मैं यहाँ पे जूम करके अगर बताऊँ तो एक रुपये नब्बे पैसे के प्राइस से ही नीचे आया था, एक रुपये नब्बे पैसे के प्राइस पे रिजेक्शन मिला था, फिर रिजेक्शन मिला, फिर अब ये उसी लेवल पे ट्रेड कर रहा है, फिर अब ये उसी लेवल पे यहाँ पर ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पर अगर मैं एक पैटर्न बताऊँ तो यहाँ पर एक डबल बॉटम पैटर्न आपको बनता हुआ दिख सकता है और ये डबल बॉटम जब भी बनता है तो आप वेट करते हो ब्रेकआउट का। तो यहाँ पर ब्रेकआउट अगर मिलता है तो बिल्कुल पैंतीस रुपये का लेवल यहाँ पर यहाँ पर अचीव हो सकता है। यहाँ पर आप बीस हज़ार नहीं तीस हज़ार भी कमा सकते हो सिर्फ हज़ार रुपये इन्वेस्ट करके। और यही हज़ार की जगह एक लाख अगर आप इन्वेस्ट करते हो तो तीस लाख का आपको मुनाफा हो सकता है। तो गाइस यही होता है इन सारे स्टॉक्स में, यही होता है इन पेनी स्टॉक का फंडा यही है। आप ये भले धीरे ही रिटर्न देते हैं पर रिटर्न काफ़ी ज़्यादा देते हैं। तो फर्स्ट टारगेट आप यहाँ पर पाँच रुपये का रखना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर से स्टॉक काफ़ी दिनों तक इसी लेवल के अंदर इसने ट्रेड किया था। यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर इसने ट्रेड करा था, फिर उसके बाद इसने यह ब्रेकआउट तोड़ा था, तो हम पाँच रुपये का टारगेट इसमें पहला रखने वाले हैं। सो गाइस उसके बाद के टारगेट सीधा पैंतीस रुपये आपको रखना चाहिए। सो बढ़ते हैं आगे और पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर बीस पैसे तक स्टॉक बढ़ा है 11.76 परसेंट के हिसाब से, और एक महीने के टाइम फ्रेम पर 55 पैसे स्टॉक बढ़ा है 14.74 परसेंट के हिसाब से, और छः महीने के टाइम फ्रेम पर पचपन रुपये ही बढ़ा है, और ईयर ऑन हाफ के पैटर्न पे 0.05 पैसे बढ़ा है। सो गाइस इसका पास्ट अगर देखा जाए तो यहाँ पर से स्टॉक में एक बड़ी गिरावट आई थी, फिर उसके बाद तो ये साइडवेज चल रहा है, बट ये अभी उठने की कोशिश करेगा, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर इसमें हल्का सा उछाल हमें देखने को मिला है। सो गाइस यहाँ पर हम बढ़ते हैं आगे और देखेंगे स्टॉक में आज क्या कुछ हुआ है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए एक रुपये नब्बे पैसे का इसने ऑलरेडी आज अपर सर्किट लगा दिया है, और मार्केट कैप देखा जाए, मार्केट कैप भी काफ़ी अच्छा है, बासठ पॉइंट अड़सठ हज़ार करोड़, सॉरी गाइस, बासठ पॉइंट अड़सठ करोड़ का मार्केट कैप है। ये एक स्मॉल कैप शेयर की कैटेगरी में आ जाता है गाइस, एक स्मॉल कैप शेयर है। और बढ़ते हैं आगे और देखते हैं इसका हाई क्या है फिफ्टी टू वीक्स का। यहाँ पर आप मैंने पाँच रुपये का जो टारगेट बोला है उसे आप सेकंड टारगेट रखिए, और जो दो रुपये चालीस पैसे है उसे आप फर्स्ट टारगेट रख सकते हो, और लो अगर ज़ीरो पॉइंट पचानवे पैसे का लो भी है। और यहाँ पर कल जो अपर सर्किट लगा था वन पॉइंट एटी फाइव रुपीज़ का तक का। और प्राइस परफॉर्मेंस में अगर देखा जाए तो बिल्कुल यहाँ पर डे बाय डे इंक्रीमेंट हो रही है। और थ्री इयर्स का देखा जाए तो चार सौ बयालीस पॉइंट छियासी परसेंट तक का रिटर्न है। वन ईयर में नब्बे परसेंट तक का, ईयर ऑन हाफ में five point five six percent का, थ्री मंथ्स में फिफ्टी टू परसेंट का और वन मंथ में thirty five point seventy one percent का और वन वीक का देखें फिफ्टीन पॉइंट फिफ्टीन परसेंट का दिख जाएगा। सो अब बात कर लेते हैं कि क्या कुछ आज ट्रेड वैल्यू और कॉम्बिनेंट डिलीवरीज देखने को हमें मिल रहे हैं। तो मॉर्निंग से आज मॉर्निंग ही है और देखा जाए तो सेवन लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू है, जो पूरा दिन लग गया था कल चार लाख करने में, आज इसने मॉर्निंग में ही सेवन लाख का यहाँ पर जो आंकड़ा है उसे टच कर लिया है। और वन वीक का देखा जाए थ्री लाख है और वन मंथ का नाइन लाख है। सो अब बात कर ले अगर रेवेन्यूज़ की, तो रेवेन्यूज़ अच्छे खासे बढ़े हैं 2017-20 में और 2021 में भले ही कम हुआ हो बट अच्छा रेवेन्यू बढ़ा था 2020 में लगभग 12 करोड़ का, 2021 में 3 करोड़ है। और बाकी 17, 18, 19 में देखा जाए, 17 का देखा जाए 3 करोड़, 18 का देखा जाए 7 करोड़ और 19 का देखा जाए यहाँ पर 6 करोड़ है। सो बात कर ले अगर नेट प्रॉफिट की, तो नेट प्रॉफिट डाउन ही है बट रिकवर हो रहा है। 2017 में जहां नेट प्रॉफिट काफ़ी ज़्यादा डाउन था, लगभग माइनस पंद्रह करोड़, 2018 में रिकवर हुआ 11 करोड़, फिर 2019 में और कम होते गया माइनस चार करोड़ और 2020 में और कम हुआ और यहाँ पर 2021 में भी कम ही है। तो यहाँ पर रिकवरी हो रही है, यानी स्टॉक अच्छा यहाँ पर रिकवरी कर रही है कंपनी। यहाँ पर होल्डिंग्स में प्रमोटर्स काफ़ी अच्छे होल्डर्स होल्डिंग के साथ है सत्तावन पॉइंट पचपन परसेंट के साथ। डी I S देखी जाए four point zero seven percent के साथ है और पब्लिक होल्डिंग है thirty eight point thirty nine percent. So guys stock में दम है, पेनी स्टॉक में आप बिल्कुल इन्वेस्ट कर सकते हो। सो वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.